दोस्तों नमस्कार, मैं Rammu Singh. सांसद गणेश सिंह ने थोड़ी देर कर दी। उनके विकास के मुद्दे को लेकर आज हम बात करने जा रहे हैं। सतना सांसद गणेश सिंह ने अभी एक ऐसे अंगुली उठाए हुए हवाई अड्डे की तस्वीर मीडिया और सोशल मीडिया में पेश की कि सतना हवाई अड्डा लगभग कंप्लीट हो चुका है, बन चुका है। आप सोच रहे होंगे कि गणेश सिंह ने एक महीने देर कर दी। अगर चुनाव के एक महीने पहले इसी हवाई अड्डे की इसी स्टाइल में गणेश सिंह ने फोटो खिंचवाई होती तो एक विकास उनके नाम से जुड़ गया होता। मगर मैं कहूँगा कि गणेश सिंह ने 20 साल देर कर दी, एक महीने नहीं। वह 20 साल से सांसद हैं और सतना का हवाई अड्डा द्वितीय विश्व युद्ध का एयरपोर्ट है, यह बहुत महत्वपूर्ण एयरपोर्ट है। अगर 20 साल पहले सांसद गणेश सिंह ने सतना एयरपोर्ट के लिए प्रयास शुरू कर दिए होते, इसके लिए संघर्ष किया होता, प्रयास किया होता, तो सबसे पहला काम तो यह होता कि आज हवाई अड्डे के इर्द गिर्द लगभग 25% अतिक्रमण भी न हो पाता। 25% अतिक्रमण इस 20 सालों में सांसद के रहते हुए हुआ है। अब एक सवाल और उठता है कि जब से गणेश सिंह सांसद बने, सतना शहर में अधिकांश पटवारी उनकी पसंद के नियुक्त हुए हैं। कई बार मामला विधानसभा में भी उठा, सिर्फ इन पटवारियों को लेकर। इन पटवारियों को हटा कोई नहीं पाया। यहां तक कि शिवराज सिंह चौहान चाहते हुए भी सतना के पटवारियों को नहीं हटा पाए। सारा खेल पटवारियों से शुरू होकर सांसद तक के दरवाजे तक जाता है। इस एयरपोर्ट को संपूर्ण दिखाकर क्या हवाई अड्डे के इर्द गिर्द हुए अतिक्रमण को ढक दिया गया? अब अतिक्रमण का मामला हमेशा के लिए शांत। यह एक दूसरा पहलू भी है इसका। वैसे एयरपोर्ट चालू हो जाने से, एयरलाइंस चालू हो जाने से सतना के लोगों को कितना लाभ मिलेगा यह तो आने वाले वक्त बताएगा, क्योंकि इसके पहले भी एक बार प्रयास ऐसा हुआ था कि एक छोटा हवाई जहाज़ यहाँ से खजुराहो, भोपाल, इंदौर की ओर चलाया जाए। सवारी न मिलने के कारण वह हवाई सेवा बंद कर दी गई थी। हालाँकि हवाई सेवा, हवाई जहाज़ चलाने वालों को यह भी दिक्कतें थी कि सतना का एयरपोर्ट इस लायक नहीं है। दूसरी तरफ़ रीवा एयरपोर्ट बनकर कंप्लीट हो गया। तो क्या हम रीवा को दिखाने जा रहे हैं कि हमने भी एयरपोर्ट बना लिया? लेकिन रीवा और सतना की अगर तुलना की जाए तो तुलनात्मक दृष्टिकोण से भी सतना का एयरपोर्ट सिकुड़कर इतना हो गया है। इसमें भी कहीं ना कहीं जनप्रतिनिधियों की इच्छा शक्ति न होने की वजह ही सामने आई है। दोस्तों, मुकुंदपुर टाइगर सफारी है तो सतना ज़िले में, लेकिन यहाँ न तो पर्यटन विभाग, न कोई जिला प्रशासन यह दर्शा रहा है कि मुकुंदपुर टाइगर सफारी सतना ज़िले में है। पर्यटकों से भी यह बताया जा रहा है, यह प्रचारित किया जा रहा है कि मुकुंदपुर टाइगर सफारी रीवा में है। जिस ढंग से डिप्टी सीएम राजेंद्र शुक्ला ने परिसीमन कराकर रीवा विधानसभा से गोविंदगढ़ अलग करा दिया, मेरी बात को याद रखिएगा सभी लोग, आने वाले दिनों में यही राजेंद्र शुक्ला मुकुंदपुर को सतना ज़िले की सीमा से अलग करा के रीवा ज़िले में शामिल कर लेंगे और सतना के नेता देखते रह जाएँगे। जब आज कोई आवाज़ नहीं उठा रहा है, कल कौन बोलेगा? इसी ढंग से सतना का विकास हम आप देखते रह जाएँगे, सतत होता रहेगा। वही सड़कें, वही नालियाँ और वही विकास का रोना हम लोग रोते रह जाएँगे। वैसे मुद्दे की बात करें तो सतना एयरपोर्ट क्या वाकई में चालू हो जाएगा? क्या यह उपलब्धि सतना के 20 साल के सांसद गणेश सिंह के खाते में दर्ज हो पाएगी?
वैसे बाणसागर का पानी भी लाने के लिए लोगों ने गणेश सिंह को भागीरथ बना दिया था। सतना नदी जाकर देख लीजिए, वाटर सप्लाई सतना शहर की देख लीजिए। नगर निगम एडवांस पैसा अगर न दे तो बाण सागर पानी देने को तैयार नहीं है। यह विकास है सतना का। फिर भी गणेश सिंह बधाई के पात्र हैं। कम से कम वह चार बार के सांसद रह लेने के बाद पांचवी बार के लिए चुनाव लड़े और रिज़ल्ट आने के पहले हवाई अड्डे में ऐसा हाथ दिखाते हुए खड़े तो दिखाई दे गए।